जयपुर में नवोन्मेष फाउंडेशन की तरफ से कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें भाजपा नेता और हिंदू इकोनॉमिस्टर ने संस्थापक अध्यक्ष मौजूद रहे। इस दौरान उन्होंने कहा कि आज देश में जो हालात है उससे लगता है कि आने वाले समय में रामनवमी पर तीन दिन की छुट्टी करनी पड़ेगी। इसी के साथ आगे उन्होंने कहा कि रामनवमी की शोभा यात्राओं पर बढ़ती पथराव की घटनाओं को लेकर बात कही है। अपने संबोधन में कपिल मिश्रा ने कहा कि आजादी के बाद हमने, हमसे कई झूठ बोले गए हैं, वहीं किताबों में गलत जानकारी पढ़ाई गई है जो कि खोजे हमारे ज्ञान और परंपरा से के श्रेय नहीं है। वहीं विदेशियों ने दावा किया है कि आमतौर पर हमें बताया जाता है कि अंग्रेजों के आने के बाद हमारे यहाँ पढ़ाई का मॉडल आया है, जबकि भारत ने अंग्रेजों से शिक्षा मॉडल नहीं लिया, बल्कि अंग्रेजों ने यहाँ शिक्षा मॉडल लिया था।